दिल्ली की निजाम उद्देन इसे तबलीगी जमात के मरकज यानि के इसलामिक धार्मिक आयोजन केंद्रु में कोरोना वारस संग्रमन का सबसे बड़ा मामला सामने आया मरकज बेल्डिंग में मौझूद 24 लोग पॉजिटिफ पाए गए ये जानकारी दिल्ली के स्वासमंत्री सतेंद्र जयन ने दी उन्होंने ये भी बता कि सुमवार से अभी तक 334 लोगों को अस्पिताल में शिफ्ट किया गया वही 700 लोगों को कौर्टाइन भी किया गया उन्होंने कहा कि जब देश में लोगडाउन था उस वक्त इस तरीके की गदिविदी करना अपराध है इधर महला क्लिनिक का एक और डॉक्टर कोरुना पॉजिटिफ पाया गया है